हाय ऑल कल जब मैंने धनिया का वीडियो डाला था तो काफ़ी लोगों ने मुझे डीएम किया था कि उनका जो धनिया का प्लांट है वो अच्छा ग्रो नहीं होता, या तो वो leggy होता है, या बुशी नहीं होता अच्छा कलर नहीं आता, ग्रो नहीं होता, या तो पीला पीला हो जाता है। तो बहुत सारे इश्यूज़ हैं जो लोग फेस कर रहे हैं धनिया के रिगार्डिंग। अगर आपको भी ये प्रॉब्लम है तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। हार्वेस्टिंग के बाद एंड में हम लोग सीड सोइंग का एक प्रॉपर प्रोसीजर दिखाऊँगी, जिससे कि आप भी बिल्कुल इसी तरह का धनिया जो है हार्वेस्ट कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि घर में हम धनिया क्यों लगाते हैं। तो घर में हम धनिया इसीलिए लगाते हैं क्योंकि जो बाज़ार का धनिया होता है वो बहुत मोटा होता है। अगर आपने नोटिस किया होगा, ठंड में बहुत धनिया मिलता है लेकिन बहुत मोटा होता है और कभी-कभी उसका जो टेस्ट होता है वो कड़वा होता है और उसमें एक अरोमा जो होती है वो नहीं होती है। हालांकि घर का जो धनिया होता है उसकी खुशबू जो है वो बहुत अच्छी होती है और मेन ये भी वजह है कि हम घर पे जो है इतना धनिया ग्रो करते हैं। तो अगर आपने कभी धनिया ग्रो नहीं किया है तो आप एक बार ज़रूर एक्सपीरियंस करिएगा और आपको पता चलेगा जो घर का धनिया होता है उसको जब आप सब्ज़ी में डालते हैं या चटनी बनाते हैं तो उसमें एक्चुअली क्या बात होती है कि आपको वो घर में उगाना चाहिए। और सबसे पहली बात ये कि ये बिना फर्टिलाइज़र के होता है और जो बाज़ार वाला होता है उसमें बहुत सारा फर्टिलाइज़र डला होता है, इसीलिए भी वो काफ़ी मोटा होता है। ओवर फर्टिलाइज़र की वजह से उसमें फोलिएज ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है। घर में धनिया जब आप ऊपर से कट कर लेते हैं उसके बाद जो नीचे रह जाता है, क्योंकि हम जड़ से नहीं निकालते हैं, सिर्फ ऊपर से कट करके निकालते हैं, तो जो नीचे जड़ रह जाती है सेकेंड टाइम वो फिर से रीग्रो होता है। और इसी तरह से हम लोग तीन बार ऊपर से हार्वेस्ट ले सकते हैं। और उसके बाद जो है मैं पूरा का पूरा जो बैच है उसको निकाल कर उसमें फिर न्यू सीड डालती हूँ। इस तरह से जो है एक पत्ते वाली सब्ज़ी से आप तीन बार हार्वेस्ट ले सकते हैं। आज जितनी ज़रूरत थी उतना मैंने लिया है, बाकी इसमें ही छोड़ा है। और ये सब जो है जिसको ऊपर से काटा है ये फिर से जो है एकदम फ्रेश हो जाएगा और बिल्कुल अच्छी जो है ये ग्रोथ लेगा फिर से। धनिया इसलिए leggy होता है कि आपने उसको प्रॉपर सनलाइट नहीं दिया है और उसको अच्छी वेल ड्रेन्ड सॉइल नहीं बनाई है। समझ लीजिए आपने आज आज अगर पानी दिया है, अगर दो दिन बाद आप देख रहे हैं पानी नहीं सूख रहा है, इसका मतलब ये है कि पूरी गलती आपकी मिट्टी की है, या तो आपने इतने अच्छे ड्रेनेज होल नहीं बनाए हैं जिससे पानी निकल रहा है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। होल अच्छे से बनाना है, मिट्टी बहुत अच्छे से धूप दे के सूखी मिट्टी तैयार करनी है जिसमें एकदम फंगस का कोई इशू ही ना हो, क्योंकि फंगल इन्फेक्शन होने की वजह से धनिया पीला हो जाता है, सड़ जाता है। पानी होने की वजह से बीज भी जो है उसके सड़ जाते हैं। और ऐसी जगह पे रखना है जहाँ बहुत अच्छी सनलाइट आती हो। इसको उगाने के लिए मैं मार्केट से सीड लाती हूँ। जो घर वाला धनिया है वो मैं यूज़ नहीं करती हूँ। मार्केट से अच्छी क्वालिटी का सीड लाइए।
अच्छी सब्जियाँ तभी उगेगी जब सीड की क्वालिटी आपकी अच्छी होगी। मार्केट में दो तरह का मिलता है धनिया, एक स्प्लिट वाला और एक इस तरह से गोटा। आप गोटा ला के घर पे स्प्लिट कर सकते हैं क्योंकि धनिया के दोनों तरफ जो है वो आ, उसमें सीड्स होते हैं तो आप उसको तोड़ के डाल सकते हैं। बट मुझसे ये थोड़ा कम होता है इस तरह से फोड़ना और करना, तो मैं ऐसे ही इसको डालती हूँ। अगर आप सोक करके डालेंगे तो जर्मिनेशन और आपका जल्दी होगा, बट बिना सोक करे भी आप डाल सकते हैं। बस दो दिन आपके एक्स्ट्रा लगेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जब आपको फटाफट काम करना होता है तो इतना सोकिंग वगैरह आप ध्यान नहीं रख सकते हैं, तो जब मन किया तब डाल दीजिए इसी तरह से सूखा धनिया। और इसके लिए जो मिट्टी लेनी है उसको आपको वेल स्टेरलाइज करनी है मिट्टी को एकदम अच्छे से। जब आप धूप दिखा देंगे तो मिट्टी परफेक्टली तैयार हो जाएगी। मिट्टी में आप थोड़ा सा ही खाद डालें, बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं है। इसको मैं लगा रही हूँ एक पैकेट में, दस इंच का ये पैकेट है और ये बहुत लंबा था। इसको मैंने फ़ोल्ड करके आधे से थोड़ा ज़्यादा रखा है क्योंकि धनिया की जो रूट्स होती है उतनी डीप नहीं जाती है, तो पैकेट में बहुत आराम से लग जाता है। आपको कोई ऐसे इसमें डिगिंग वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, बस धूप दिखाई हुई अच्छी मिट्टी होगी उसको आप पैकेट में डाल दीजिए और ऊपर से जो है धनिया स्प्रिंकल कर दीजिए। बहुत ज़्यादा धनिया आपको डालने की ज़रूरत नहीं है, जिस तरह से मैंने डाला है उस तरह से आप धनिया को डाल दीजिए। और उसके डालने के बाद या तो आप चाहे तो पहले ही नीचे वाली मिट्टी को गीला कर सकते हैं, बट ऊपर से क्योंकि हम मिट्टी डाल देते हैं तो काफ़ी सारा, तो आप बाद में जब पानी डालेंगे तभी भी जो है वो सीड्स मूव नहीं होंगे और वो जगह पे रहेंगे। तो ये जो तरीका है ये बिल्कुल बेस्ट होता है। ऊपर एक अच्छी मिट्टी की लेयर डाल दें। काफ़ी लोग बहुत कम मिट्टी डालते हैं ऊपर से, जिसकी वजह से सीड्स हिल जाते हैं, जड़ें हिल जाती है। तो थोड़ी अच्छे से जो है आप ऊपर से अगर मिट्टी डाल देंगे तो वो बिल्कुल भी जो है मूव नहीं करेगा, उसकी जड़ें बिल्कुल भी हिलेंगी नहीं और बहुत अच्छा जो है धनिया ग्रो करेगा। सीड्स डालने के बाद थोड़ा सा हल्के हाथ से आप उसको दबाकर और उसके अंदर डाल दें थोड़ा सा पानी। पानी आपको किसी शावर से या स्प्रे से डालना है, पाइप से या ऐसे ही किसी कैन से नहीं डालना है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। हैप्पी खेती, बाय।